तो यह वीडियो है दो ऐसे प्लेयर्स जो भाई मुझे बहुत ही टाइम से पसंद है जब मैं खेलता है 2016-17 तब से मुझे पसंद है तो यह दो ऐसे प्लेयर्स है केरोड़ा मरेन और टाइजविंग तो भाई वीडियो शुरूआत ही करते हैं और उससे भाई एक एकर के डिसक पहले हम डिसकेशन शुरुबात करें कि टाइजविंग से कौनसी ऐसी चीज़ है जो उनको डिफ्रेंट बनाते दूसरे प्लेयर से तो वह है कि अनप्रेडिक्टेबल शॉट्स और यह बहुत ही बड़ी है एक चीज होती है मैं ट्रिक शॉट्स की बात नहीं कर रहा हूं कभी कभी काम करते हैं मैं अनप्रेडिक्टेबल शॉट्स की बात कर रहा हूं कि जैसे आप टॉस मारने जा रहे हो चोड़ देगी उससे और एक नया शॉट्स बना देगी उसको ड्रॉप मार देगी तो समने वाला उसको प्रेडिक्ट नहीं कर पाएगा इसकी बारे में ब बट वो लोग उनके जैसे 21 पॉइंट की मैच होगी उसके अंदर भाई ऑफकोर्स पांच से ऐसे शॉट्स होगे जिसके वो ट्रिक शॉट्स ट्राइक कर रहे होता हैं त्रिक शॉट्स मैच नहीं जीती जाती लिचंवे लिंडेन ये और ऐसे टॉफिक अदायत ये एसे प और जब ऐसे सीडियस मैच इस हो जैसे लिंडेन के सामने ली चोगी है तो तो भाई आप गिने ही लोग कि ना के बराबर उनके ट्रिक शॉट्स होते हैं वो जिस पर फोकस करते हैं वो हैं रिलीज और शॉट्स कैसे खिलना है तो वही चीज़ बोल रहा हूं कि टाइजू कैसे वोमन सिंगल में ऐसे चेंज लेकर आती है तो वह यह यह अनप्रेडिक्टाबर शॉट्स के वारब बात है कि जैसे फ्रंट में अगर वो ड्रॉप माल आपने सामने वाले आपका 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 क्या रिजर्ट हो आप जाके ड्रिबल करोगे या फिर लिफ्ट करोगे तो आपको सारे शॉट्स के लिए रेडी रहना पड़ता है तो यह एक बहुत बड़ी यूएस पी जो टाइजूइंग है उनकी बन जाती है सेकेंड जीस जिस पर बहुत ज्यादा यूएस पी बहुत सकते हैं टाइजूइंग की है वो है फूल कोट का कवरेज जैसे आंसे कितने इस तरीके से पूरे कोट को कवर कर लेती है तो हमेशा आप अगर देखोगे तो लिंडेन आपको कोट में मुझ जैसे चलते हुए दिखेंगे वह आपको दिखेंगे नहीं वह स्टैपिंग्स ले रहे हैं आपको लगया कितना इसी कर रहे हैं सिमिलर्ली जब आप लिचंगुई का गेम प्ले देखोगे तो एक्स्प्लोजिव थोड़ा बहुत ज्यादा बोल सकते हैं कि वह जम्प स्मेश ज्यादा लेते हैं बट जब टाइम आता है रेली को मतलब करने का कि बाई रेली को चलाना पड़ेगा तो भाई उनका गेम प सब्सक्राइब तो वही चीज़ बोल सकता है और यह कैसे हो सकता है दो टाइब से हो सकता है कि पहला आपने कभी गिंटिंग को जैसे एक्सल्चन उनके सामने खड़ा हुआ देखा तो आपको पता ही हुआ कि वह बहुत ही जाना की है बट इस्टिल वह एक्सल्चन को भी पुरे कोट में भगा देते हैं गिंटिंग कैसे ही वह नमबर टू वरल नमबर टू नहीं है सिमिलरली आपकी जो जैसे आपके पास हाइट होती है तो उसके साथ डिसेडवांटेज भी आते हैं वह हम कैरेड़ना मरीन के पार में बात करेंगे यहां पर यह शॉट हमारे सामने ही आ गया मैं अपको बताई रहा था कि यूएसपी का है देखो पीछे गए यहां से यहां से यहां से यह शॉट है आप एज़ प्लेयर जैसे मैं प्लेयर हूं तो यहां से सीधा यहां पर ड्रॉप लगाऊंगा यहां पर यहां पर क्रॉस ड्रॉप लगाऊंगा ठीक है यहां फिर पीछे टॉस यहां फिर कुछ भी मतलब ऐसे अलग अलग चांसे जैसे टाइज विंग क्या करेगी देखो यह ड्रॉप पर ने कैसा लगा ऐसे पैरा बोला आप अगर आप कोचिस के अंडर खेलते हो यह तो कई पर आपको कोचिस आपको यही बूलते होंगे एयाफ के ट्रॉप उपर से नीचे जाने चाहिए या फिर फ्लैट ओने चाहिए जब बी अप नैट पर करो तो वह सीधा ओड़ा ही ऊपर चाकर घृणा चाहिए थोड़ा ही नेट पर तो टैप मारकर से अलग मारकर फ आपने ड्रॉप मारा तो तो यहीं पे गिरेगा ठीक है वो आपका अपोनेंट रेटन कर पाएगा यहां जाएगा पैरा बुला बट अगर आपने ऐसा मारा है तो यहां से सीटा ही जाएगा आपका अपोनेंट इवन लिफ्ट भी कर दे तो भी नेट में लगेगा आपने देखा होगा कि कभी-कभी आप भी लिफ्ट करो तो नेट में लगता है वही सेम चीज़ है कि टाइजोंग ने एंड टाइम पर चेंज किया यही जी यूस्प है कि बारे में फुट वाफ और गेंपले के बारे में नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे अभी बात क करते हैं कि कौन सी चीज है जो कि अफनी बनाती और अच्छे-कासे प्लेयर से एक चीज़ जो भाई most of the प्लेयर्स एक्सक्राइब मतलब कैसा होता है कि 90% मैंने जितने प्लेयर्स देखे वो राइटी ही होता है lefty बोहत ही कम होते हैं एक चीज़ जो lefty प्लेयर्स बहुत ज सामने खेली होती है तो एक बोलते रहा कि हमें आइडिया होता है तो दिमाग में फिट होता है जब भी एक लेफ्ट एंड प्लियर सामने आधा है तो आपका दिमाग बिदम चोड़ा होता है यहां को मारू यह यूएस पी का करे नमरें की है ऑफकोर्स इंटरनेशनल लेवल पर उतनी जादा नहीं हो पाती बट सिल अगर आपको वन परसेंट टू परसेंट एडवांटेज एडवांटेज नहीं बोल सकते ऑफकोर्स यह एक चीज आप सको भाई इंप्रूफ करने पड़ेगी आपको आपको यह चीज को थोड़ा बहुत एडवांटेज में लेना आपका रिस्ट वाक जैसे आपके सामने राइटी प्लेयर है आप ड्रॉप मारोगे तो सामने वाला हो सकता है कि कुछ और सोच रहा हो क्योंकि आदत जो होती है हमेशा राइटी प्लेयर्स की होती है most of the time so यही चीज यही चीज यूएस्पी के रोइन मारेंट के बनाती है इनके यूंगर सेल्फ वाले अपने वीडियो अगर आपने देखे हो कि जो जब यूनियरों सब केलती थी तब जो केरेन मारेंट को जो चेंजिस उनको बहुत ज़्यादा आते हैं वो है बाई most of लोग यह बोलता है कि यह बहुत ही गंदी चीज होती आपको नहीं करने ची तो आपकोस आपकोसे च्ला रहे हैं अपकोसे बंपार रहे हैं यह चीज़े अलाओड नहीं होती अपार सिदाप को यलो कार्ट देगा बट आप जैसी आपने पोइंट लिए अपने पोइंट लेने के बाद तो यह चीज़ उनको मोटिवेट करती है नेक्स पॉंट के लि वो देखती है कि भाई अच्छा अब यह सब हार रही होती है तो खुट को मोटिवेट उस लेवल पर मैंने अभी देखा है लास्त एक दू साल की बात करना उसके पहली की बात नहीं कर रहा है तो एक पॉइंट उनको मिल गाना जैसे टैन टू से पीछे लेग कर रही है आपने देखा है उसके बाद घूमेंगी और वो उनका जो कोच होते हैं जो अभी तो संजी हो इनको देखते चलाएंगे यही चीज़ चलाएंगे और सारी चीज़ सेलीबरेशन बोल सकते हैं उसकी तो यहीं चीज़ है कि उनको भाई वोकल है अपने एक्स्प्रेशन के र जाना से जारा है सोच जा जब आप बहुत ज़्याता सोचते जाते हो तो भाई आपका कूछ जाओ जो पीछे बैठा हुआ है वह आपको क्यों बैठा हुआ है यह आपको समझाने के लिए तो बैठा है बेट सेम चीज होती है कि आप मोटीवेट आपको खुदको नहीं कर पाते हो और वो मैच और मोस्ट अफ टाइब अगर आप खेलते हो तो आपको पता ही होगा आप जीत नहीं पाऊ गया असे तो से यह चीज़ एडवांटेजियस के लिए है और यह आपको हमेशा यह याद रखनी चाहिए कि मैं आपको यह नहीं बोगा कि आपको जैसे आप असली में कोई थरट ए असली में इस बहुत ही बड़िया खिलने वाला परसन है उसके सामने पॉइंट लेने के बाद में चिल रहा हूं तो समझ भी आता है आप एकदम पपलू को यह आपके सामने चिला रहे हो और यह आप अगली हो एक टाइब के बोल सकते है कि आप उस पर अब पहुच ही नहीं पाई यह लोग इंटनेशनल प्लेयर्स हैं अफकोर्स मैंने देख रहा है मैंने बहुत सारे टोर्नामेंट्स में एक चूटी बच्चे होते हैं आठेर 9 साल के होते हैं वो लोग को भी माना बोत है कि चला आओ ये करो आपको कोई नीड इस चीज क आपके लेवल के प्लेएर हो या फिर आपसे बैटर प्लेयर हो उसके सामें पॉन्ट बैने के लगषे लिए उसको देखके तो कभी भी नहीं कभी आपको आपको कोडके एडिकुएट्स होता हैं आपको यह कभी भी नहीं बूलना चाहिए तो भाई ऑफ कर से बहुँ बहुत ज्यादा आगई, वो केस कभी और डिसकस करेंगे हम किसी वह चीज में, बट वही चीज है, आप कर सकते हो, तब तक आपको आपकी गेम पर ट्रस्ट है, आंसे हमको आप चलाते हुए, कभी भी नहीं देखोगे, वो जीतती है, उसके बाद चलाती है, तो आपका गेम स तो भाई, आपको शांत रहा न चाहिए, ऐसे भाई, उसके फोकस नहीं करना चाहिए थे, वो चला रहा है, गैप की गेम पर फोकस करो, तो यही चीज है थी, टाइज विंग, भाई, आपको लागा हाट चीज थी है, जैनी पी के समने, बट तो एक ते हैं कि बाई, नेक्स